Homoeo reader के यूट्यूब चैनल पर मैं डॉक्टर मिराज अंसारी आपका स्वागत करता हूं। आज की जो हमारी अपडेट है वो यूपी आयुष यूजी काउंसलिंग यानी कि BAMS, BHMS, BUMS के कोर्सेज के लिए जो है उत्तर प्रदेश की काउंसलिंग का जो है प्रथम चक्र का शेड्यूल जारी हो गया। उसके बारे में आज हम आपको जानकारी देंगे। उसके पहले अगर आप हमारे Homoeo Reader के यूट्यूब चैनल पर नए हैं तो Homoeo Reader के यूट्यूब चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना न भूलिए। तो आज जो है हम आपको बताने वाले हैं कि उत्तर प्रदेश के आयुष के यूजी में जो काउंसलिंग है उसको जारी कर दिया गया है और काउंसलिंग के लिए आप जो है UP Ayush counselling dot U P S D S D C dot G O V dot in पर आपको जाना है। इस वेबसाइट पर जाने के बाद आप जो है काउंसलिंग में हिस्सा ले सकते हैं। अब आपको बता देते हैं कि काउंसलिंग कब से शुरू हो रही है। तो ऑनलाइन जो पंजीकरण है काउंसलिंग के लिए वो आपको जो है ऑनलाइन पंजीकरण और धरोहर राशि यानी कि फ़ीस जो है जमा करने की तिथि सात एक दो हज़ार तेईस सुबह दस बजे से दिनांक ग्यारह एक दो हज़ार तेईस रात्रि को ग्यारह उनचास बजे तक रहेगा। स्टेट मेरिट का जो लिस्ट प्रकाशन किया जाएगा वो चौदह एक दो हज़ार तेईस को साढ़े पाँच बजे तक किया जाएगा। ऑनलाइन जो चॉइस फिलिंग होगा या ऑनलाइन चॉइस फिलिंग की जो तिथि है या डेट है वो पंद्रह एक दो हज़ार तेईस से सोलह एक दो हज़ार तेईस तक रहेगी। सीटों का आवंटन और उसका प्रकाशन जो है सत्रह एक दो हज़ार तेईस को किया जाएगा पाँच बजे तक। नोडल सेंटर पर मूल अभिलेखों के सत्यापन यानी कि आपका अगर हो जाता है सीट आवंटन तो आपको जो है कि अपने मूल अभिलेख को जो है सत्यापन करने की जो तिथि है वो अट्ठारह एक दो हज़ार तेईस से इक्कीस एक दो हज़ार तेईस तक रहेगी। उसके बाद आवंटन पत्र में डाउनलोड करने और आवंटित संस्था में प्रवेश की जो अंतिम तिथि होगी वो चौबीस एक दो हज़ार तेईस होगी। फिर उसके बाद आपको अपग्रेडेशन हेतु सहमति भरने की अंतिम तिथि चौबीस एक दो हज़ार तेईस तक रहेगी। अपग्रेडेशन परिणाम घोषित करने की जो तिथि रहेगी वो चौबीस पच्चीस एक दो हज़ार तेईस तक होगी।
उसके बाद जो है कि आपको उसके अपग्रेडेड आवंटन पत्र को डाउनलोड करने और जो संस्था मतलब आप अगर उससे बेहतर संस्था में जाना चाहते हैं तो उसको संस्था में प्रवेश प्राप्त करने की अंतिम तिथि सत्ताईस एक दो हज़ार तेईस तक रहेगी। काउंसलिंग के लिए आपको काउंसलिंग की जो वेबसाइट है W W dot U P Ayush counselling dot U P S D C dot G O V dot in पर जाना होगा। और अगर आपको इस संबंध में कोई भी सहायता चाहिए तो उसके लिए आप जो है यूपी आयुष कॉउंसलिंग-2022 एक the rate of Gmail dot com पे संपर्क कर सकते हैं। बाकी हेल्पलाइन नंबर भी है seven three seven six five two zero five nine one, seven three seven six five two four six eight seven पर संपर्क कर सकते हैं। होम्यो रीडर देखने के लिए आप सभी लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद।